आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अपने गूगल एडसेंस का एड्रेस कैसे चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको गूगल एडसेंस की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और लॉगिन कर लेना है अपने जीमेल अकाउंट को। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देखोगे तो आपका पेमेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। आप पेमेंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा, फिर पेमेंट इन्फो का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पे मैनेज सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे कुछ इस तरह का एक पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे देख सकते हो एड्रेस लिख के आएगा और यहाँ पे पेंसिल का आइकन दिख जाएगा आपको, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो आपने फिलअप किया होगा एडसेंस अकाउंट में अपना एड्रेस, पुराना एड्रेस, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे सबको डिलीट कर देना है। यहाँ पे आपको अपना कोई भी एक एड्रेस जो आप चाहते हो वो यहाँ पे आपको डाल देना है। आप यहीं से अपना नाम चेंज कर सकते हो, अपना एड्रेस चेंज कर सकते हो, सिटी का नाम यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अगर आपका पोस्टल कोड यानी कि जिप कोड अगर आपसे मिस्टेक हो गई हो तो वो भी आप यहाँ पे सही कर सकते हो। यहाँ पे सबसे नीचे मोबाइल नंबर आ जाएगा, आप मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। यानी कि बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं कि जब वो अपना सारा एड्रेस डाल देते हैं, बाद में उनको पता चलता है कि हमारा एड्रेस गलत है, तो वो सही करते हैं। तो इसी तरीके से आप सही कर सकते हो। यहाँ पे जब आप एड्रेस लाइन टू में डालिएगा तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, क्योंकि जब एडसेंस अकाउंट एडसेंस एडसेंस की तरफ से आपको पिन मिलेगा वेरीफाई करने के लिए, तो ये मोबाइल नंबर आपका उसी लिफाफे में आ जाएगा, जिससे आपके होम तक पहुँचने में आसानी होगी। यानी कि जो डाकिया आपके घर तक पहुँचेगा तो वो आपको फ़ोन करेगा इसी नंबर के थ्रू, तो आपका पिन यहाँ पे बहुत ही जल्दी आपको मिल जाएगा। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि एड्रेस सेम होता है या कुछ मिस्टेक हो जाती है तो वो नहीं पहुँच पाता है, तो ये नंबर हेल्प करता है। उसके बाद में सेव के ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप सेव के ऊपर क्लिक कीजिएगा, आपका यहाँ पे एड्रेस जो है आपका यहाँ पे सबमिट हो चुका है आपके गूगल एडसेंस अकाउंट में। तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।